हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को, पाइए चैनल से जुड़े लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पर जिसका नाम है Study With Deepak Sir. दोस्तों, आप में से जो लोग वास्तव में तैयारी करना चाहते हैं रेलवे ग्रुप डी की, उनसे निवेदन है नीचे एक लाल बटन बना होगा, उसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि यहाँ आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से लगातार तैयारी कराई जाएगी रेलवे ग्रुप डी की। तो दोस्तों, रेलवे ने एक बड़ी खबर तो ये दे दी है कि आपकी उम्र सीमा को बढ़ा दिया जाएगा, जैसा हमने अपने पिछले वीडियो में बताया था। लेकिन जो अधिकतर लोगों की मांग है कि आईटीआई को ख़त्म कर देना चाहिए, इस पर भर्ती बोर्ड बिल्कुल खामोश है। यानी ऐसे चांस ना के बराबर हैं, आईटीआई को ख़त्म बिल्कुल नहीं किया जाएगा। उसके लिए जितनी पोस्ट रिजर्व हैं, यानी पचास हज़ार से अधिक, उस पर केवल वही विद्यार्थी आवेदन कर पाएंगे जिन्होंने आईटीआई कर रखा है। देखिए, आज के पेपर अमर उजाला में साफ-साफ ये लिखा हुआ है कि आयु सीमा को दो वर्ष तो ज़रूर बढ़ा दिया जाएगा। आप इसको पूरी तरीके से पढ़ सकते हैं, हमने अपने पिछले वीडियो में पढ़ा भी था। आइए एक बार फिर से पढ़ देते हैं कि रेल मंत्री पीयूष गोयल के ट्विटर और फेसबुक पर लाखों युवाओं द्वारा विरोध जताने के बाद रेलवे बोर्ड ने ग्रुप सी और ग्रुप डी की सभी श्रेणियों में आयु सीमा बढ़ा दी है। यानी आयु सीमा तो बढ़ा दी गई है, लेकिन आईटीआई हटाने या ख़त्म करने पर कोई विचार नहीं आया है। तो आप इस जानकारी को अधिक से अधिक शेयर कीजिए कि आईटीआई ख़त्म करने के लिए जो लोग विरोध कर रहे हैं उनके लिए एक बुरी खबर ये है कि आयु सीमा तो बढ़ा दी जाएगी पर आईटीआई को ख़त्म नहीं किया जाएगा, जिसके लिए जितने पद हैं उस पद के लिए वही विद्यार्थी अप्लाई करेंगे। यानी दस हज़ार के आसपास के पदों पर ऐसे विद्यार्थी अप्लाई कर पाएंगे जो टेंथ पास हैं, और पचास हज़ार से अधिक पद उनके लिए आरक्षित किए गए हैं जिन्होंने आईटीआई कर रखी है। तो दोस्तों, ये बड़ी खबर है, बुरी खबर भी कह सकते हैं जिन्होंने आईटीआई नहीं कर रखा है। तो किसी को बुरा मानने की ज़रूरत नहीं है। फ़िलहाल तो अभी ऐसी ही सूचना आ रही है, आगे जैसी भी सूचना या अपडेट आती है हम आपको बताते रहेंगे। अगर किसी ने हमारा ये पूरा वीडियो नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर पुराने वीडियो को देख सकता है कि उम्र सीमा को बढ़ा दिया गया है और पूरी जानकारी ले सकता है। एक बार मैं फिर से इसको पढ़ देता हूँ, जिन्होंने नहीं देखा है वो देख भी लें। रेलवे बोर्ड ने फरवरी के प्रथम सप्ताह में जारी अधिसूचना में ग्रुप सी और ग्रुप डी के सभी वर्गों के अभ्यर्थियों की अधिकतम सीमा दो वर्ष घटा दी है। इसके तहत सामान्य और अनारक्षित कोटे में अधिकतम आयु को कम कर दिया गया है। रेलवे बोर्ड के सूत्रों ने बताया कि दशकों पहले अधिकतम आयु को कम करने के रेलवे के फैसले से बेरोजगार युवाओं, अप्रेंटिस व रेलवे यूनियन ने विरोध करना शुरू कर दिया है। रेल मंत्री पीयूष गोयल के ट्विटर हैंडल व फेसबुक पर हर रोज बड़ी संख्या में युवा इस फैसले को वापस लेने के लिए विरोध दर्ज करा रहे थे। इसके अलावा ए ए I R F के महामंत्री शिव गोपाल मिश्रा ने पिछले हफ्ते रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष अश्विनी लोहानी व रेल मंत्री पीयूष गोयल को पत्र भी लिखा था। दोस्तों, इसमें उन्होंने लिखा था कि आईटीआई की डिग्री को ख़त्म कर दिया जाए और उम्र सीमा को दो वर्ष बढ़ा दिया जाए। तो एक निर्णय तो आ गया है कि आपकी उम्र सीमा को बढ़ा दिया जाएगा। हर हाल में आप ट्विटर अकाउंट पर जाकर भी चेक कर सकते हैं पीयूष गोयल जी के, वहाँ पे भी उन्होंने इस बात का जिक्र किया है कि आपकी उम्र सीमा को दो वर्ष ज़रूर बढ़ाया जाएगा, लेकिन आईटीआई के संबंध में इन्होंने एक भी बात पर जिक्र किया नहीं है, यानी आईटीआई को ख़त्म करना है या कम करना है या पोस्ट बराबर करनी है, इस विषय पर कोई चर्चा नहीं हुई है। फिलहाल आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।